चतिसगड में पहली बार नेशनल गोल्फ चैंपियंशिप का एजन होने जा रहा है इस चैंपियंशिप का आगाज गुरुवार से नेहराय पुरिस दिट फियरवेग गोल्फ पोर्स में होगा जबकि समापन 26 अक्टूबर को होगा चैंपियंशिप में चतिसगड में नेशनल गोल्फ चैंपियंशिप से गोल्फ के साथ ही परेटन को भी बढ़ावा मिलेगा चतिसगड में पहली बार नेशनल गोल्फ चैंपियंशिप का आयोजन होने जा रहा है इस चैंपियंशिप का अगास गुर्वार से नया रायपुर स्थित फेयर वे गोल्फ कोर्स में होगा जब कि समापन 26 अक्टूबर को होगा चैंपियंशिप में 36 गड़ समेट 20 राज्यों की टीमें हिस्सा ले रही है माना जा रहा है कि 36 गड़ में नैशनल गोल्फ चैंपियंशिप से गोल्फ के साथ ही परिटन को भी बढ़ावा मिलेगा 36 गड़ में पहली बार नैशनल गोल्फ चैंपियंशिप गुलवार से होगा चैंपियंशिप का अगाज कैड़ी टूनामेंट से होगी चैंपियंशिप की शुरुआत देश की 20 राज्यों की टीमें लेंगी हिस्सा 36 गड़ टीम में मुक्य सचिव अमिताब जैन भी खेलेंगे IFS अनिलराय, SS भजवाच, राजश अगरवाल भी मैदान में CM साय समापन में विज़ाई खिलाडियों को करेंगे पुरस्कृत गोल्फ फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा आयजित नेशनल गोल्फ चैंपियनशिप के विज़ेता खिलाडियों को नगत पुरस्कार भी दिये जाएंगे प्रतम पुरस्कार के रूप में 10 लाख रुपे और ट्रॉफी दी जाएगी इसके साथी रनर अरप पुरस्कार 6 लाख रुपे और वाउचर और ट्रॉफी होगी तो वहीं के एडिट उनामिन में पहला पुरस्कार 1 लाख दूसरा 60,000 रुपे तीसरे के लिए 40,000, चौन्थे के लिए 30,000 और पाचवे नमबर के लिए 20,000 रुपे का पुरस्कार मिलेगा फेडरेशन के संस्थापक एवं महा सचिव आरेवी रार्या का कहना है रैपूर के गोल्फ कोर्स को राष्ट्रे इस्तर पर प्रमोट करने का प्रेटफॉर्म तयार होगा 37-36 गड़ को लेकर बना परसेप्शन भी बदलेगा और यहां पर परेटन को बढ़ावा भी मिलेगा तो वहीं चैंपियंशिप में भाग लेने के लिए पहुंचे दूसरे राजों के खिलाड़ों ने गोल्फ कोर्स की जंग करता आरीफ की है 20 टीम आल ओर इंडिया आ रही है एंड हर एक टीम में 6 पार्टिस्पेंट्स हैं एरांड 120 पार्टिस्पेंट्स होंगे में टीम के लिए नेशनल गोल्फ चैंपियंशिप के आयोजन में 36 गड़ सरकार की भी सहभागिता है इस आयोजन के पीछे सरकार का उदेश नवा राइपूर को परेटन के रूप में विक्सित करना है अब यह देखना एहम होगा कि इस गोल्फ नेशनल चैंपियंशिप से गोल्फ के प्रती लोगों में कितनी रूची बढ़ती है स्वपनिल गौर खेड़े आयनेश च्वंडिपूर सेवन राइपूर